बेटर थ्रोट हेल्थ। यस दोस्तों, कैसे एक अच्छी बेटर और हेल्दी थ्रोट हम हमारा रख सकते हैं, यस बात करते हैं। Myself drsuniltanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, हर आदमी की इच्छा है कि मेरे को एक मधुर और सुरीली आवाज़ हो, मेरा थ्रोट बिल्कुल क्लीन एंड बिल्कुल साफ सुथरा हो, जिससे मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हो। बेटर थ्रोट हेल्थ के लिए हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, वो इम्पोर्टेंट कारण है जो थ्रोट हेल्थ को अफेक्ट करते हैं, उनको हमें अवॉइड करना है। That is the best treatment. अमूमन जो थ्रोट का जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों कुछ हमारे आंतरिक कारण होते हैं, कुछ हमारे बाहरी कारण होते हैं, जिसके कारण हमें यूजुअली थ्रोट में प्रॉब्लम होती है। अगर हम आंतरिक कारण की बात करते हैं तो हमें जो है हमारा थ्रोट से ऊपर भी प्रॉब्लम हो सकती है और नीचे प्रॉब्लम हो सकती है, जिसके कारण थ्रोट होता है। अगर ऊपर की बात करते हैं तो दोस्तों बहुत बार हमारा जो है नोज से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, वो नेजल एलर्जी हो सकता है जिसके कारण नोज में कंजेशन हो सकता है, वो हमारी साइनस की प्रॉब्लम हो सकती है, साइनोसाइटिस हो सकती है, कोई नाक के पीछे के नेजोफेरिंग्स में मांस हो सकता है, कोई टॉन्सिल्स हो सकते हैं, जिनके कारण जो है बेसिकली जो है हमारे थ्रोट के अंदर जो हमारे बार बार इन्फेक्शन और एक अनहेल्दी थ्रोट हमारा होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम थ्रोट से नीचे की बात करते हैं तो कुछ कारण ऐसे होते हैं वो भी हमारे थ्रोट को अफेक्ट करते हैं। लेकिन आपको एसिडिटी है, आपको बहुत बार कोई जो है एसिडिटी के कारण खट्टी डकारें आती हैं, उनके कारण भी हमारे थ्रोट में जो है वो अनहेल्दी यानी प्रॉब्लम बार बार क्रिएट होती है। आ, कुछ बाह्य कारण अगर दोस्तों हम बात करते हैं तो कुछ हैबिट्स होती हैं जिनके कारण हमें like tobacco tobacco chewing, smoking, ये दो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कारण है जिसके कारण हमारा गला खराब होता है। दोस्तों आपने देखा हमारा जो गला है उसमें अंदर एक प्रोटेक्टिव लेयर है जो बहुत सारे एंजाइम्स भी बनाती है, जो अंदर सीक्रेशंस करती हैं, जो हमारे नॉर्मल गले के मूवमेंट के लिए ज़रूरी है। जब हम क्रोनिक स्मोकिंग करते हैं, दिन के 10-10, 15-15, 20-20 सिगरेट पीते हैं और जब हम टोबैको लेते हैं तो इन सब के कारण वो अंदर की जो स्किन है वो डैमेज हो जाती है, अंदर की म्यूकोजा है वो डैमेज हो जाती है। हमारी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है यानी नोज से लेके नीचे तक का, उसमें ऐसे गोबलेट सेल्स होती हैं, उन पे सीलिया होते हैं जो अंदर के बलगम को बाहर निकालते हैं, वो डैमेज हो जाता है, तो उनके कारण वहाँ बलगम चिपक जाता है, जिसके कारण हम बार बार गला क्लीन करते हैं लेकिन गला क्लीन नहीं होता। सो बाह्य कारणों की बात करते हैं तो स्मोकिंग और टोबैको दो ऐसे मेन कारण हैं। इसके अलावा दोस्तों बहुत बार अगर हम बात करते हैं तो जैसे हम कोई कंपनी में सुपरवाइजर हैं, कोई फैक्ट्री में सुपरवाइजर हैं जहाँ बहुत ज़्यादा पोल्यूशन है, उसके कारण भी वही सेम हमारा नोज़ में प्रॉब्लम होना और नोज़ से जो है पीछे डिस्चार्ज। सो ये हेल्दी थ्रोट के लिए हमारे को इन सब चीज़ों को अवॉइड करना नोज़ के अंदर कोई प्रॉब्लम है, एलर्जी की प्रॉब्लम है, तो हमें डॉक्टर को दिखा के उस प्रॉपर एलर्जी का ट्रीटमेंट कराना। कोई नोज़ के अंदर फिजिकली विकृति है, डीएनएस है, बाह्य विकृति है, तो सेप्टोराइनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से उसको ठीक कराना। अगर हमारे कोई एसिडिटी रहती है तो हमें उस एसिडिटी का प्रॉपर मेडिकेशन लेना। इसके अलावा दोस्तों खान पान में तेज हाईली स्पाइसी फूड हमें अवॉइड करना है, जंक फूड अवॉइड करना है, कोल्ड ड्रिंक्स एंड ये सारी चीज़ें ये अवॉइड करना है। मॉर्निंग में जैसे हम जो रूटीन जो टी लेते हैं उसके साथ भी जो है बहुत सारे लोग जो फैमिलीज़ में क्या है पहले टी लेते हैं, फिर नहाते धोते हैं, पूजा पाठ करते हैं और फिर जो है वो आपको ब्रेकफास्ट लिया जाता है। लेकिन अगर आपको एलर्जी है या आपको जो है एसिडिटी है तो दोस्तों आपको बेसिकली क्या है मॉर्निंग टी के साथ व्हाटएवर घर में जो अवेलेबल है टोस्ट या बिस्किट्स वो उसके साथ लेना चाहिए, जिससे हमारे को एलर्जी और एसिडिटी नहीं हो। आ, इसके अलावा दोस्तों बहुत बार एक हेल्दी थ्रोट और एसिडिटी के लिए हमें वॉकिंग करना चाहिए और बिल्कुल जो है आपको जो है वो खाना खाने के बाद खाना और सोने के बीच में थोड़ा सा गैप रखना चाहिए, जिससे हमारे को खट्टी डकारें नहीं है, एसिडिटी नहीं हो और हमारा थ्रोट बिल्कुल हेल्दी रहे। इसके अलावा दोस्तों आपको वोकल अब्यूज़ भी नहीं करना चाहिए, जैसे बहुत तेज़ चिल्लाने से भी क्या है हमारा थ्रोट जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। हमारे जो वोकल कॉर्ड है उसके अंदर स्वेलिंग आती है और उससे हमारी आवाज़ चेंजेज हो जाती है, इसलिए बहुत तेज़ शाउटिंग हमें नहीं करना चाहिए। बिल्कुल जो है आपको एक डिसेंट वे में आपको हमारे को बोलना होता है। आ, इसके अलावा अगर आपको प्रॉब्लम है तो आपको समय पे जो है तुरंत उसका ट्रीटमेंट लेना चाहिए। आप उसमें गार्गल्स कर सकते हो, सेलाइन गार्गल्स कर सकते हो, बीटाडिन गार्गल्स कर सकते हो, एंटी एलर्जी। ध्यान रहे हमें बहुत ज़्यादा मोर एंड मोर एंटीबायोटिक्स नहीं लेनी है, क्योंकि बहुत बार जब हमारे ओपीडी में पेशेंट आता है, पेशेंट कहता है सर मैं ये एंटीबायोटिक भी ले चुका, ये एंटीबायोटिक भी ले चुका, क्योंकि बहुत बार पेशेंट को प्रॉब्लम एलर्जी की होती है लेकिन वो एंटीबायोटिक्स लेता रहता है। सो ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, अननेसेसरी एंटीबायोटिक हमें नहीं लेनी है। So prevention is better than cure and एक हेल्दी थ्रोट के लिए। So really this information is useful for you. ये इंफॉर्मेशन आप अपने फ्रेंड्स और कलीग्स को भी शेयर कर सकते हैं, जिनसे वो भी हमारे हेल्दी थ्रोट के लिए अपना अच्छे से ध्यान रख सकें। अगर आपका कोई सवाल है रिगार्डिंग हेल्दी थ्रोट तो आप मेरे को मेरे यूट्यूब बॉक्स में कमेंट पे डाल सकते हैं। Definitely I will reply. Thank you.